मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हैं अज मैं आपसे फिर से बात करूंगा यह फोन इंडिया में लॉंच होगा कि नहीं अब यह डाउट आप लोगों के मन में इसलिए आए क्योंकि आप में से लिटरली सभी लोग यह इसपेक्ट कर रहे थे कि एस जैन फोन मैक्स प्रो M2 के बारे में और मैंने उसमें बताया था कि यह फोन को 26 डिशंबर में इसका लाउंच को एसपेक्ट किया जा रहा है लेकिन काफी लोगों को लगा कि यह फोन 17 अक्टोबर को लाउंच होगा तो आज इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर कर दोंगा इस फोन के ल लाइक सभी लोगों को लग रहा था कि यह फोन मैक्स प्रो एंटू इंडिया में 17 अक्टोबर को लाउंच होगा बट एस उस ने दो अलग से नए फोन लाउंच कर दिये असुस जैन फोन मैक्स एम वन और जैन फोन लाइट एलवन अगर हम जैन फोन लाइट एलवन के बा इसमें भी आपको मिलता है 5.45 इंच की डिस्प्ले स्नैपड़ागन 430 3GB के रैम 32GB की रोम 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा 8 मेगापिक्सल फ्रॉंट कैमरा और इसमें आपको मिलता है 4000 मिली अम पार की बैटरी और यह दोन फोन आपको फ्लिपकाट में मिल जाएंगी 6000 और साथ हजार में यह दोनों फोन काफी सही लागे मेरे को और इनके स्पेक्स देखके तो यही लगता है कि लाइक इनके प्राइस रेंज के अनुसार आपको काफी तगड़ी पॉफामेंस देखने को मिलेगी यार आप इसमें डेफिनेटली पपजी तो हायर सेटिंग्स में नहीं खेल सकते हैं लेगिन लोग सेटिंग्स में आपको काफी स्मूध गेमप्ले देखने को मिल जाएगी और अगर हम दूसरे फोन के बारे में बात करें जो इस प्राइस रेंज में आते तो आप उन सभी फोन में आपको मीडिया टेक का प्रोशेसर देखने को मिलेगा लेकिन इन दोनों फोन्स में आपको स्नैपड्यागल्न का प्रोशेसर देखने को मिलता है सो हाँ अगर आपकोई फोन पर्चेस करने की सोच रहे हो और आपका बूझर्द एग्दम ताइट है लाइक अच्छे 7 ल के बीच में आप इन दोनों फोन्स में कोई एकको पॉब कर सकते हो आपको डेफिनेटली अच्छी वहलेगी आपके प्राइस की अब बात करते हैं एस्ट जन फोन मेक्स प्रो एंटू के बारे में और मैंने पहले के वीडियो में भी आप प्रूफ दिया था कि एसुस जैन फोन मैक्स प्रो एंटू की सर्टिफिकेशन साइट लीक हुए रस्या में और यह फोन अभी प्रोसेशिंग में यह फोन तो डेफिनेटली इंडिया में लांच होगा बड़ थोड़ा डिले हो सकता है और एस्पेक्ट किया जा रहा है कि यह प्रणिवी इस भी फोन डिसम्बर को लांच हो सकता है इंडिया में अगर आप कोई भी डिवाइस का एग्जांपल ले लेते हो लाइक यह मी वन जब लांच हुआ था तब यह फोन काफी ज़्या चला था और रियल्मी ने कुछ टाइम बाद रियल्मी वन का सक्सेसर ले क आया था Redmi Note 6 और Redmi Note 6 Pro करके और आप सभी लोगों को भी पता है और Asus को भी पता है कि Asus Zenfone Max Pro M1 कितना ज्यादा चला था और इसके यूनिट्स भी काफी ज्यादा सेल हुए थे तो डेफिनेटली अपने पेर में कुलाड़ी नहीं मारेगा लाइक Asus Zenfone Max Pro M2 लांच ना करके उनको भी पता है कि Asus Zenfone Max Pro M2 आने वाले दिन में काफी ज्यादा चलेगा और काफी ज्यादा लोग को Asus Zenfone Max Pro M2 का वेट है और अभी तो Asus Zenfone Max Pro M2 की सर्टिपिकिशन साइड भी लिख हुए फिर डेफिनेटली कॉन्फर्म है कि Asus Zenfone Max Pro इंडिया में लांच होगा थोड़ा डिले हो सकता है तो आई होप यह वीडियो में आपके Asus Zenfone Max Pro M2 से रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे लाइक यह फोन इंडिया में लांच होगा यह नहीं होगा यह फिर कब होगा तो बस आज के लिए इतना ही आई होप आपके पसंद आए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अपने फ्रेंस के साथ भी सेर कर देना तभी तो मेरी वीडियो चलीगी आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तर के लिए बाबाए कर दो